Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे न्यू पैटर्न स्पॉटिंग एरर के कुछ क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस IBPS PO, IBPS clerk, दूसरे सभी बैंकिंग एग्जाम्स और इंश्योरेंस एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, एक ये नए पैटर्न का क्वेश्चन है। नए पैटर्न के क्वेश्चन से मतलब है कि थोड़ा सा क्वेश्चन को ट्विस्ट करके दिया जाता है, और जब क्वेश्चन को ट्विस्ट करके या अलग तरीके से दिया जाता है तो उसमें एग्जामिनर का जो उद्देश्य होता है, एग्जामिनर का जो ऑब्जेक्टिव होता है, वो ये होता है कि जो एस्पिरेंट है उसका ओरिजिनल टैलेंट, उसका ओरिजिनल इंटेलिजेंस चेक किया जा सके और ये देखा जा सके कि स्टूडेंट या एस्पिरेंट प्रेशर सिचुएशन को किस तरीके से हैंडल करता है। यदि उसके सामने कोई अनएक्सपेक्टेड या अनप्रेडिक्टेबल सिचुएशन आ जाती है तो वह सिचुएशन को किस तरीके से हैंडल करता है या कर सकता है। तो न्यू पैटर्न क्वेश्चन से आपको घबराने की या नर्वस होने की या पैनिक करने की जरूरत नहीं है। न्यू पैटर्न क्वेश्चंस के बेसिक्स और प्रिंसिपल सेम रहते हैं, ठीक है। उसको क्वेश्चन को करने का तरीका थोड़ा सा अलग रहता है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। आप यहां से देख सकते हैं, यहां से एक ये पूरा क्वेश्चन है और 3 लाइन में एक क्वेश्चन दिया है और कुछ पर्टिकुलर पार्ट इस क्वेश्चन के बोल्ड में दिए हैं। तो क्वेश्चन को बोल्ड में भी दिया जा सकता है, इटैलिक में दिया जा सकता है, अंडरलाइन करके दिया जा सकता है, ठीक है। तो जो बोल्ड पार्ट है वो ऑलरेडी करेक्ट है, जो अनबोल्ड पार्ट है उसमें कहीं पर एक गलती हो सकती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में एक गलती है, एक पार्ट में एक गलती है, लेकिन एग्जामिनर आपसे 2 या 3 गलती भी पूछ सकता है और उसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट कर सकता है। जैसे ऑप्शन में आपको मिल सकता है ए एंड बी, ए और बी, ईदर ए और बी, ठीक है। इस तरीके से भी आपको ऑप्शन दिया जा सकता है, बोथ ए एंड बी। तो ऑप्शन को भी कभी कभी कॉम्प्लिकेटेड थोड़ा सा किया जाता है। तो यहां पर हम पढ़ते हैं, the soft foundational soil beneath the leaning tower of Pisa in Italy has helped it stand through numerous strong earthquakes since 1280, say scientist who unveiled the mystery behind how the structure remained undamaged. अब यहां पर आप देखिए, यहां पर एक गलती सामने आई है। अनडैमेज को देखिए आप, ठीक है। अनडैमेज क्या है, डैमेज क्या है? डैमेज एक वर्ब है, लेकिन यहां पर हम जो अनडैमेज जो वर्ड यूज कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं? स्ट्रक्चर के लिए। और स्ट्रक्चर क्या है? स्ट्रक्चर अपने आप में नाउन है, क्योंकि ये किसी चीज का नाम है। जो नाम होते हैं, किसी भी चीज के नाम होते हैं, वो होते हैं नाउन, और नाउन को मॉडिफाई करता है एडजेक्टिव, ठीक है। तो स्ट्रक्चर रिमेन अनडैमेज, इस पर्टिकुलर सेंटेंस में ये बात हो रही है कि इटली की जो लीनिंग टॉवर ऑफ पीसा है वो झुकी हुई है 5 डिग्री एंगल पर, उसके बावजूद भी वो अनडैमेज है। तो जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है, उसका जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है वो अभी तक अनडैमेज कैसे है?
तो यहां पर ये जो वर्ड है ये स्ट्रक्चर को मॉडिफाई कर रहा है। स्ट्रक्चर एक नाउन है और अनडैमेज एक एडजेक्टिव है। तो अनडैमेज, डैमेज या अनडैमेज क्या है, वर्ब है। इसको हम एडजेक्टिव में कैसे चेंज करेंगे, इसको इसमें हम डी लगा देंगे तो वो एडजेक्टिव बन जाएगा अनडैमेज्ड। जैसे टायर एक वर्ड है, टायर का मतलब होता है थकना, ठीक है, और यदि मैं बोलूं टायर्ड, I am tired, तो वो एडजेक्टिव बन जाएगा। जब किसी वर्ब में हम डी लगा देते हैं, ईडी या ईएन फॉर्म जो होते हैं वो एडजेक्टिव फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो यहां पर अनडैमेज्ड जो वर्ड है ये गलत है, ठीक है, तो इसकी जगह इसमें होगा अनडैमेज्ड। तो यहां पर इसका जो आंसर होगा, आपके क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा थर्ड। बाकी सारा सही है, इसमें एक पर्टिकुलर पार्ट में एक ही गलती होगी, लेकिन कभी कभी एग्जामिनर दो या तीन गलती भी आपसे पूछ सकता है। चलिए अब हम देखते हैं सेकंड मिस्टेक। यहां पर देखिए इन सारे सेंटेंसेस में यहां पर मैंने कीवर्ड्स दिए हैं। आप राइट हैंड साइड में यहां पर देख सकते हैं ये कीवर्ड्स हैं और इन कीवर्ड्स के मीनिंग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। बीनीथ क्या होता है, बीनीथ और अंडरनीथ सेम मीनिंग इनका निकलता है। बीनीथ का मतलब होता है किसी सरफेस के नीचे किसी चीज का होना, किसी चीज का ढका होना किसी सरफेस से। बीनीथ और अंडरनीथ का एक ही सेंस निकलता है, लेकिन बीनीथ थोड़ा सा फॉर्मल वर्ड है, अंडरनीथ थोड़ा सा कॉमन वर्ड है। जैसे सपोज आप किसी जगह पर खड़े हैं और आपके पैर के नीचे एक सिक्का दबा हुआ है, एक कॉइन दबा हुआ है, तो उस पर्टिकुलर सेंस में हम यूज करेंगे बीनीथ या अंडरनीथ। लेकिन बीनीथ और अंडरनीथ में से बीनीथ थोड़ा सा फॉर्मल और लिटरेरी वर्ड है, अंडरनीथ थोड़ा सा कॉमन वर्ड है। I hope this is clear to you. उसके बाद हम देखते हैं प्रीकेरियस। प्रीकेरियस का मतलब होता है क्रिटिकल, जैसे हम बोलते हैं प्रीकेरियस सिचुएशन, मतलब क्रिटिकल सिचुएशन या अनसर्टेन सिचुएशन या अनसेफ सिचुएशन, उसको हम बोलते हैं प्रीकेरियस। थोड़ा सा क्रिटिकल सिचुएशन उसको हम बोलते हैं प्रीकेरियस। अनवेल्ड का अर्थ होता है, वेल्ड का अर्थ होता है एक्चुअली अनवेल्ड का अर्थ होता है किसी चीज को रिमूव करना या हटाना या उसको किसी सीक्रेट को खोल देना, ठीक है। और जब किसी चीज को पब्लिकली फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया जाता है, किसी किताब को या किसी भी चीज को, तो उसको भी हम बोलते हैं अनवेल। अनवेल करना मतलब उसको प्रेजेंट करना, उसको पब्लिकली पेश करना फर्स्ट टाइम, ठीक है। तो बीनीथ, प्रीकेरियस और अनवेल्ड, ये तीनों यहां पर कीवर्ड है और इनके मीनिंग मैंने आपको यहां पर बताए हैं। डिस्पाइट का अर्थ होता है इसके बावजूद, अनडैमेज का मतलब है कि वो डैमेज नहीं हुई है, ठीक है। लीनिंग, लीनिंग का मतलब होता है झुकना। यहां पर एक कीवर्ड और है, leaning. Leaning at a precarious 5 degree angle, 5 degree angle पर वो लीन कर रही है यानी झुक रही है। लीन के साथ जो प्रपोजिशन हम लगाते हैं वो लगाते हैं अगेंस्ट, लीनिंग अगेंस्ट, ठीक है। तो उसके लिए प्रपोजिशन अगेंस्ट का यूज करते हैं। अनवेल का मतलब खोलना, दिखाना, प्रकट करना, पेश करना, ये होता है अनवेल्ड का मतलब। और मिस्ट्री का मतलब रहस्य होता है, अर्थक्वेक आपको पता ही होगा, अर्थक्वेक। और बीनीथ का मतलब नीचे, सॉफ्ट फाउंडेशन, सारे मीनिंग मैंने आपको बता दिए इसके। न्यूमरस के मतलब कई सारे, स्ट्रॉन्ग का मतलब मजबूत, और स्ट्रक्चर रिमेन्ड अनडैमेज मतलब वो वैसा ही रहा। रिमेन का मतलब है वो वैसा ही रहा। जैसे यदि मैं आपसे बोलता हूं कि रिमेन there मतलब वहीं पर खड़े रहो, तो रिमेन का मतलब होता है एक ही सिचुएशन में रहना। तो सारे वर्ड मीनिंग हमने डिस्कस कर लिए। अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन को। The symbolic gestures, gestures का मतलब होता है मुद्राएं। जैसे हम हाथ से कोई मुद्रा बनाते हैं, किसी व्यक्ति को हम बुलाते हैं या इशारा करते हैं तो उसको हम बोलते हैं जेस्चर्स। इसका जो सही उच्चारण है वो है जेस्चर। इसको गेस्चर नहीं बोलना चाहिए, इसको बोलना चाहिए जेस्चर्स। ठीक है, तो symbolic gestures through iconography of Buddha image to evoke particular ideas during Buddhist meditation or rituals. In Indian sculpture art, images are the symbolic representation of divinity whose origin and end has expressed. अब देखिए इस पर्टिकुलर ये सेंटेंस काफी ट्रिकी है और काफी ट्रिकी ये सेंटेंस है। इस सेंटेंस का आंसर निकालने के लिए आपको इस पूरे सेंटेंस को थोड़ा सा ध्यान से आपको फोकस के साथ पढ़ना पड़ेगा। In Indian sculpture art, images are the symbolic representation of divinity whose origin and end has been expressed through the religious and spiritual belief. मतलब यहां पर आपको पैसिव वॉइस चाहिए, यहां पर आपको एक्टिव वॉइस नहीं चाहिए, क्योंकि सेंटेंस में हम बोल रहे हैं कि images are the symbolic representation of divinity, images are the symbolic representation of divinity. जो गॉडनेस होती है, जो देवीयपन होता है या देवत्व जो होता है, जो भगवान से रिलेटेड जो चीजें होती हैं, उनका इमेजेस के थ्रू एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन किया जाता है। Images are the symbolic representation of divinity whose origin and end has been expressed या is expressed. यहां पर is expressed भी आप बोल सकते हैं, क्योंकि इमेजेस का जो सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है उसको दिखाया जाता है किसके through, religious and spiritual belief के थ्रू उसको दिखाया जाता है। तो यहां पर हम हैज बीन एक्सप्रेस्ड भी बोल सकते हैं या is expressed कहना ज्यादा सही रहेगा, यहां पर is expressed. ठीक है, I hope this is clear to you. यदि आपको ये क्लियर नहीं हुआ है तो इसको आप ग्रुप में डिस्कस करें, ग्रुप में मुझे भेजें, मुझे मेरे मेल पर मुझे भेजें और मुझसे कॉल करके भी इसका पूरा क्लैरिफिकेशन आप ले सकते हैं यदि आपको कोई भी डाउट है थोड़ा सा भी। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद ये स्टूडेंट के लिए थोड़ा सा ट्रिकी ये क्वेश्चन हो सकता है। तो यहां पर हम बोलेंगे is expressed, has expressed नहीं बोलेंगे, is expressed, क्योंकि एक्सप्रेस किया जाता है किसी व्यक्ति के द्वारा, इमेजेस के द्वारा सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन को किया जाता है through the religious and spiritual belief. तो थोड़ा सा आप इसमें अपना दिमाग लगाएं, कॉमन सेंस यूज करें कि कहां पर पैसिव वॉइस यूज होता है, कहां पर एक्टिव वॉइस यूज होता है। उस तरीके से इस सेंटेंस को आप आसानी से कर सकते हैं।
तो यहां पर 4 इसका सही आंसर होगा। ठीक है, अब हम इसके कुछ वर्ड मीनिंग्स देखते हैं। वर्ड मीनिंग्स देखिए, यहां पर कुछ कीवर्ड्स मैंने लिखे हैं राइट हैंड साइड में, आप देख सकते हैं। जेस्चर, तो जेस्चर का क्या मतलब है? जेस्चर का मतलब होता है मुद्राएं। ठीक है, हाथ पैरों की या आंखों की जो मुद्राएं होती हैं उनको हम बोलते हैं जेस्चर्स। आइकोनोग्राफी में क्या करते हैं हम? आइकोनोग्राफी में जो इमेज होती है, इमेज में जो कंटेंट है, जो हिस्ट्री है, उसकी डिस्क्रिप्शन है, उसको हम डिस्कस करते हैं। मतलब इमेज का जो कंटेंट है उसको हम डिस्कस करते हैं। डिविनिटी मतलब गॉड से रिलेटेड कोई भी चीज, डिविनिटी। ठीक है, इवोक का मतलब होता है रिकॉल करना, अपने दिमाग में किसी चीज को रिकॉल करना। पर्टिकुलर मतलब विशेष, सिंबॉलिक मतलब सिंबल से संबंधित, सिंबल। ठीक है, इमेजेस, स्कल्पचर एक आर्ट होती है, स्कल्पचर। मेडिटेशन का मतलब ध्यान होता है, मेडिटेशन। जेस्चर का मतलब मुद्राएं होता है। रिप्रेजेंटेशन मतलब उसको रिप्रेजेंट करना। बिलीफ मतलब विश्वास। डिविनिटी मतलब गॉड से रिलेटेड। ओरिजिन मतलब वो कहां से निकला है। एंड मतलब वो कहां पर खत्म हुआ है। रिचुअल का मतलब होता है जो ट्रेडिशंस होते हैं, जो कस्टम्स होते हैं, जो हमारी परंपराएं होती हैं, उनको हम बोलते हैं रिचुअल्स। ठीक है, थ्रू मतलब इसके द्वारा। तो मैंने यहां पर सारे वर्ड आपको बताए हैं। एक्सप्रेस का मतलब एक्सप्रेस करना, उसको एक्सप्रेशन जैसे होता है। ठीक है, तो ये है आपके कीवर्ड्स। तो कीवर्ड्स भी मैंने इसमें आपको बताए हैं सारे, और मैंने इस क्वेश्चन को आपको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है और ये भी बताया है कि हैज क्यों नहीं आएगा। हैज होता है एक्टिव वॉइस में, हैज बीन या इज यहां पर आ सकता है, क्योंकि किसी चीज को किसी व्यक्ति के द्वारा या किसी वस्तु के द्वारा, यहां पर हम ये बोल रहे हैं कि किसी चीज को किसी व्यक्ति या वस्तु के द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो इसलिए इसमें पैसिव वॉइस का कंस्ट्रक्शन आएगा और हैज के स्थान पर या तो आप हैज बीन बोल सकते हैं या आप इज बोल सकते हैं इसमें। तो 4 यहां पर इसमें आपका सही आंसर इसमें होगा। तो लेटेस्ट पैटर्न के जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, नए पैटर्न के जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, उनसे आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। एग्जामिनर आपका ओरिजिनल टैलेंट है या जो ओरिजिनल इंटेलिजेंस है वो चेक करना चाहता है। और इस तरह के क्वेश्चंस को मैं अपने सारे वीडियो क्लासेस में भी बताता हूं कि 4 सेकंड में इस तरह के क्वेश्चंस को आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो इस ट्रिक को आप अप्लाई करें और अच्छा स्कोर आप डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। और सभी स्टूडेंट से एक बात मैं और बोलना चाहूंगा, प्लीज जीए का जो सेक्शन है, जनरल अवेयरनेस का जो सेक्शन है, जिसमें आपका बैंकिंग अवेयरनेस, करंट अफेयर और स्टैटिक जीके आता है, उसको बिल्कुल भी आप लाइटली ना लें। कुछ स्टूडेंट का सिलेक्शन sbi clerk mains में केवल जीए सेक्शन की वजह से रुका है, जो हमारे बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट हैं और जिनका श्योर short सिलेक्शन था, लेकिन उनका सिलेक्शन 1 या 2 नंबर जीए में कम होने की वजह से रुक गया है। तो इसलिए सभी स्टूडेंट को यहां पर मैं इंटीमेट करना चाहूंगा कि जीए सेक्शन को do not take it lightly at all, take it very very seriously. ठीक है, अब हम देखते हैं नेक्स्ट।
क्वेश्चन को, the focus of public and judicial concern over the situation prevailing in India's prison has in recent times been related to overcrowding and long spells of incarceration faced by indigent inmates too poor to obtain bail. तो इस क्वेश्चन को मैं पढ़ूंगा पूरा और थोड़ा सा डिटेल में इसको बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। इसका मतलब क्या है, the focus of public and judicial concern. देखिए जो जुडिशियल कंसर्न है, जैसे कोर्ट है या पब्लिक जो अथॉरिटी है, उनका कंसर्न क्या है, उनकी चिंता क्या है। कंसर्न के बाद हम ओवर लगाते हैं, उनकी चिंता ये है, उनकी चिंता सिचुएशन के ऊपर है। सिचुएशन क्या है कि prevailing in India's prison has in recent time been related to overcrowding and long spells of incarceration. मतलब जेलों में ऐसे लोग, ऐसे गरीब लोग पड़े हुए हैं कि जिनके पास अपनी जमानत कराने के लिए, अपनी बेल लेने के लिए पैसा नहीं है। वो इतने ज्यादा गरीब हैं और इतने ज्यादा असहाय हैं, हेल्पलेस हैं, और उसमें से काफी सारे लोग इनोसेंट भी हैं, निर्दोष भी हैं, और वो जेलों में सजा भुगत रहे हैं। लॉन्ग स्पेल ऑफ कार्सिरेशन का मतलब है कि जेलों में जो लंबी सजा भुगत रहे हैं उसको हम बोलते हैं long spells of carceration, incarceration. Incarceration हम एक्चुअली इंप्रिजनमेंट को ही बोलते हैं। इंप्रिजनमेंट, जेल में जब जाने की जो क्रिया होती है उसको हम बोलते हैं इनकार्सिरेशन। स्पेल्स का मतलब वो चीज काफी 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 लंबा दौर है उसका, ठीक है। Long spells of incarceration faced by indigent inmates. Inmates मतलब जो अंदर रहते हैं, जो जेल में अंदर रहते हैं वो होते हैं इनमेट्स। वो टू पुअर हैं, वो इतने ज्यादा पुअर हैं कि वो बेल को ऑब्टेन नहीं कर सकते, बेल यानी जमानत को वो नहीं ले सकते। इंडिजेंट का मतलब होता है पुअर, ठीक है। इसी से मिलता जुलता एक वर्ड और होता है, आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, उसको हम बोलते हैं इंडिग्नेंट। इंडिग्नेंट मतलब होता है जो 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 नाराज है, उसको हम बोलते हैं इंडिग्नेंट। इंडिजेंट पुअर होता है, इनकार्सिरेशन इंप्रिजनमेंट होता है, प्रीवेलिंग मतलब जो चल रहा है प्रेजेंट में, जो प्रचलित है, उसको हम बोलते हैं प्रीवेलिंग। तो इस तरीके से मैंने इस पूरे सेंटेंस को बताया। अब इस पूरे सेंटेंस को हम फिर से पढ़ते हैं और देखते हैं कहां पर इसमें गलती है। The focus of public and judicial concern over, मतलब जो पब्लिक और जुडिशियल कंसर्न का जो फोकस है वो कहां पर है। कंसर्न के बाद हम ओवर लगाते हैं, वो फोकस है सिचुएशन में। वो सिचुएशन क्या कर रही है, प्रीवेलिंग कर रही है। वो सिचुएशन देखिए, प्रीवेलिंग यहां पर एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है, इसको हम बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। और एडजेक्टिव किसको मॉडिफाई करता है, नाउन को। तो नाउन क्या है यहां पर, सिचुएशन। सिचुएशन की विशेषता क्या है, सिचुएशन है prevailing. Situation, we are talking about a situation that is prevailing, that is going on, जो चल रही है उसको हम बोलते हैं प्रीवेलिंग, ठीक है। तो यहां पर यदि आपसे पार्ट ऑफ स्पीच पूछा जाए तो prevailing is a kind of present participle because it is modifying situation that is noun. I hope this is clear to you. उसके बाद प्रीवेलिंग इन, मतलब जो सिचुएशन तो चल रही है लेकिन कहां पर चल रही है, situation in India's prisons, Bharat के जेलों में वो सिचुएशन चल रही है। हैज इन रिसेंट टाइम, अभी हाल ही के दिनों में, has been related to overcrowding, has been related to what, Has been related to what? It has been related to overcrowding. तो टू के बाद ओवरक्राउडिंग लगा है, इसका मतलब ये क्या है? ये एक जेरंड है। जब भी हम व्हाट का आंसर ढूंढते हैं और व्हाट का आंसर जो भी आता है वो नाउन होता है। व्हाट का आंसर जब भी हम ढूंढते हैं और व्हाट का आंसर जो भी आता है वो नाउन होता है। जैसे यदि मैं यहां पर आपसे बोलूं कि रिलेटेड टू what, तो आप बोलेंगे ओवरक्राउडिंग। इसका मतलब ओवरक्राउडिंग यहां पर एक नाउन है, एक जेरेंड फॉर्म है, ठीक है। तो ये सही है, ये सही है। यहां पर यदि आप ओवरक्राउडेड यहां पर बोलेंगे तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि रिलेटेड टू what का आंसर ओवरक्राउडेड नहीं होगा, रिलेटेड टू what का आंसर ऑब्जेक्ट या नाउन के फॉर्म में होगा। तो इसलिए ओवरक्राउडिंग जो वर्ड है यहां पर ये सही है। लॉन्ग स्पेल्स का मतलब होता है एक लंबा दौर, स्पेल्स का मतलब होता है एक दौर। इनकार्सिरेशन का मतलब होता है इंप्रिजनमेंट। इंप्रिजनमेंट को फेस कौन करता है? इनकार्सिरेशन को फेस कौन करता है? इंडिजेंट इनमेट्स। जो इनमेट्स हैं, जो जेल के अंदर रह रहे हैं, और वो जेल के अंदर जो रह रहे हैं वो कौन है, वो कैसे हैं? वो गरीब हैं, वो इंडिजेंट है। अब यहां पर इनमेट्स देखिए, इनमेट्स क्या है? नाउन है, और इस नाउन को मॉडिफाई कौन सा वर्ड कर रहा है? इंडिजेंट। इसका मतलब इंडिजेंट क्या हुआ? इंडिजेंट एक एडजेक्टिव हुआ, ठीक है, क्योंकि वो नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। Too poor to obtain bail, obtain मतलब प्राप्त करना। वो इतने गरीब हैं कि जेलों में बेचारे रह रहे हैं, निर्दोष हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वे बेल ऑब्टेन कर सकें। तो ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है पब्लिक और जुडिशियल अथॉरिटीज का। This is the main focus of public and judicial concern. तो इस पूरे सेंटेंस में कहीं कोई गलती नहीं है और इसका आंसर होगा नो एरर। और राइट हैंड साइड में मैंने कीवर्ड डिस्कस किए हैं। प्रीवेलिंग मतलब जो चल रहा है, इनकार्सिरेशन मतलब इंप्रिजनमेंट, इंडिजेंट मतलब पुअर, और इंडिग्नेंट मतलब अनॉयड या नाराज। तो इस तरीके से मैंने इसमें सारे वर्ड मीनिंग आपको बताए। कंसर्न का मतलब चिंता, ओवर का मतलब किसी चीज के ऊपर जो चिंता हो रही है, ठीक है, और जुडिशियल मतलब कोर्ट से रिलेटेड, लॉ से रिलेटेड, ओवर क्राउडिंग मतलब भीड़ बढ़ती जा रही है। तो I think सारे वर्ड्स हम डिस्कस कर चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In a welcome move this week India has ratified. Ratified मतलब उस चीज को वैलिडेट कर दिया है, उस चीज को जस्टिफाइड कर दिया है, उस चीज को सही साबित कर दिया है। India has ratified two key global convention. अब देखिए यहां पर शुरुआत में ही गलती निकल के आ गई। ये टू क्या है? न्यूमेरल एडजेक्टिव है, और टू के बाद जो हम नाउन लगाते हैं वो हमेशा प्लूरल में लगाते हैं, तो इसलिए कन्वेंशंस इसमें सही आंसर होगा। और चूंकि कन्वेंशंस सही आंसर होगा, शुरू में ही इसमें गलती निकल के आ गई, इसलिए <clears throat> आपको आगे पढ़ने की इसमें जरूरत नहीं है, <clears throat> लेकिन हम आगे पढ़ सकते हैं इसको और सारे वर्ड मीनिंग हम इसके देख सकते हैं। ननदलेस का मतलब होता है हाउएवर, इवन सो, फिर भी, इसका मतलब होता है ननदलेस। इसके जगह हम नेवरदलेस भी बोलते हैं, nevertheless. Sceptical, if something is sceptical it is doubtful. Sceptical का मतलब होता है डाउटफुल, ठीक है। स्केप्टिसिज्म, स्केप्टिसिज्म एक नाउन है, स्केप्टिकल एक एडजेक्टिव है, ठीक है। एराउज का मतलब होता है किसी चीज को स्टिमुलेट करना, किसी चीज को आगे बढ़ाना, उसको स्टिमुलेट करना। परसिस्ट का मतलब होता है लगातार चलते रहना, परसिस्ट का मतलब होता है लगातार चलते रहना। एवोल्यूशन का मतलब होता है किसी चीज को हटाना, खत्म कर देना, उसको रिमूव कर देना, एवोल्यूशन। और प्रोहिबिशन का मतलब होता है किसी चीज पर रोक लगाना, प्रोहिबिट। तो इसमें कन्वेंशंस की गलती है, टू के बाद हम कन्वेंशंस इसमें बोलेंगे और फर्स्ट पार्ट में इसमें गलती है, ठीक है। I hope इतना एक्सप्लेनेशन क्लियर है इसमें, और सारे वर्ड मीनिंग हम ऑलरेडी इसके देख चुके हैं, क्या क्या वर्ड मीनिंग इसमें आ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। To say it is a domino effect. Domino effect क्या होता है? डोमिनो इफेक्ट का मतलब होता है कोई भी एक एक्शन चालू होता है और उस एक्शन के बाद उसी से सिमिलर, उसी जैसे ही एक्शन लगातार होते जाते हैं। जैसे आपने अक्सर देखा होगा स्कूल में जब आप पढ़ते होंगे या कॉलेज में जब आप पढ़ते होंगे तो एक साइकिल स्टैंड पर एक साइकिल गिरती है <coughs> तो उसके बाद सारी साइकिलें गिरती जाती हैं एक के बाद एक। तो that is called domino effect. इसको हम मैकेनिकल इफेक्ट भी बोलते हैं, ठीक है। Domino effect is also called mechanical effect. Write off का क्या मतलब है? राइट ऑफ एक कॉमर्स का वर्ड है, जो स्टूडेंट कॉमर्स के हैं वो जानते होंगे कि राइट ऑफ क्या होता है। राइट ऑफ का मतलब होता है किसी चीज को वहां से हटा देना, उसको कैंसिल कर देना, हटा देना, ठीक है। मार्जिनल फार्मर्स मतलब गरीब फार्मर्स, ऐसे फार्मर जो मार्जिन पर बैठे हुए हैं, जिनकी इनकम बहुत कम है, जो बेहद गरीब हैं, they are called marginal farmers, ठीक है। माइट बी सिंपलिस्टिक, सिंपलिस्टिक का मतलब जो चीज सिंपल, जो चीज बहुत कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन उसको सिंपल उसको देखा जा रहा है, उसको एज ए सिंपल इंटरप्रेट किया जा रहा है, that is called simplistic, ठीक है। So there is a difference between simplistic and simple. Might be हम कहां लगाते हैं, मे बी हम कहां लगाते हैं? मे बी हम लगाते हैं जब हमें लगता है कि ये सिचुएशन ऐसा हो सकता है, something that is possible, something that is factual, वहां पर हम मे लगाते हैं। लेकिन माइट हम लगाते हैं पूरे तरीके से हाइपोथेटिकल सिचुएशंस के लिए। If something is totally hypothetical, if something is totally imaginary, we must use might and not may. Please remember this thing. और फार्मर्स का मतलब होता है किसान, डिफरेंट मतलब अलग अलग, कंट्री मतलब देश, बिगन मतलब शुरू हो चुका है, एजिटेटिंग का मतलब है जो आंदोलन कर रहे हैं, और वेवर का मतलब है कि छूट प्राप्त करना, छूट प्राप्त करना। वेव का मतलब होता है उसको हटा देना, वेव ऑफ कर देना।
ठीक है, तो इस पूरे सेंटेंस में माइट भी नहीं आएगा, माइट बी के स्थान पर हम मे बी आएगा, क्योंकि हम रियल सिचुएशन की बात कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि ऐसा हो सकता है। To say it is a domino effect of the loan write off for small and marginal farmers by the Uttar Pradesh government might be simplistic, but farmers in different part of the country have begun agitating for waiver. इसमें हम ये बोल रहे हैं कि उत्तर प्रदेश की जो गवर्नमेंट है उसने काफी सारे गरीब किसानों के लोन माफ किए हैं, उनको राइट ऑफ किया है, उनको वेव किया है, लेकिन उसी की देखा देखी डोमिनो इफेक्ट के चलते जो दूसरे स्टेट्स के जो फार्मर हैं उन्होंने भी वेवर को मांगना शुरू किया है कि हमारे जो किसान हैं उनके लोन्स भी वेव ऑफ किए जाए, और इसके लिए उन्होंने आंदोलन करना शुरू कर दिया है। तो एक डोमिनो इफेक्ट यहां पर एक क्रिएट हो रहा है। ठीक है, तो यहां पर चूंकि हम बोल रहे हैं कि लोन राइट ऑफ जो है ये it may be simplistic, ये सिंपलिस्टिक हो सकता है। तो यहां पर हम एक क्लियर पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं, यहां पर कोई हाइपोथेटिकल सिचुएशन की बात नहीं हो रही है। तो इसलिए माइट बी के स्थान पर इसमें हम मे बी लगाएंगे और ये सेंटेंस आपका हो जाएगा करेक्ट। तो सेकंड पार्ट में इसमें आपके गलती है। अब हम आ जाते हैं राइट हैंड साइड में और कुछ वर्ड मीनिंग्स हम डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि वर्ड मीनिंग का एक बहुत बड़ा रोल है। डोमिनो इफेक्ट में ऑलरेडी समझा चुका हूं आपको कि डोमिनो इफेक्ट क्या होता है। इसके लिए मैंने एक दूसरा वर्ड भी बताया है, वो दूसरा वर्ड क्या है? वो दूसरा वर्ड है मैकेनिकल इफेक्ट। राइट ऑफ एक कॉमर्स का वर्ड है जिसका मतलब होता है किसी चीज को हटाना या कैंसिल करना। मार्जिनल का मतलब the people who are sitting on the margin, the people who are very very poor, उनको हम बोलते हैं marginal. Simplistic, something that looks very complicated but in reality is very simple. ठीक है, सिंपलिस्टिक का मतलब है कोई चीज बहुत कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन उसको सिंपल सिंपल दिखाया जा रहा है, that is simplistic. Waiver का मतलब किसी चीज से छूट प्राप्त करना, छूट पाना। एजिटेटिंग मतलब आंदोलन करना। एजिटेशन का मतलब होता है आंदोलन, एजिटेटिंग। अनॉइड का क्या मतलब है? अनॉइड का मतलब होता है नाराज होना या चिढ़ जाना, उसको हम बोलते हैं अनॉइड। तो यहां पर हमने सारे वर्ड्स देखे। चलिए अब देखते हैं next question. Rulers everywhere tending to treat. देखिए इसमें गलती शुरू में ही आ गई। इसमें टेंडिंग जो वर्ड है इसको नॉर्मली हम कंटिन्यूअस टेंस में यूज नहीं करते। टेंड का मतलब होता है इंटेंड, इंटेंड मतलब इंटेंशन, ठीक है, इंटेंशन दिखाना। जैसे कंसिस्ट एक वर्ड है या कंपोज एक वर्ड है, ठीक है, बिलोंग एक वर्ड है, इन वर्ड्स को हम कंटिन्यूअस टेंस में यूज नहीं करते। उसी तरीके से टेंडिंग जो वर्ड है इसको भी हम कंटिन्यूअस टेंस में यूज नहीं करते, इसलिए इसमें आंसर होगा आपका फर्स्ट। ये 4 सेकंड में देखिए इसका आंसर मैंने निकाला आपको। और अब हम वर्ड मीनिंग कुछ डिस्कस कर लेते हैं। ट्रेंचेंट क्रिटिसिज्म, ट्रेंचेंट क्रिटिसिज्म मतलब सीवियर क्रिटिसिज्म, तो ट्रेंचेंट का अर्थ होता है सीवियर, ठीक है। क्रिटिसिज्म क्या है यहां पर? नाउन है। ट्रेंचेंट क्या है? एडजेक्टिव है। क्रिटिसिज्म का मतलब क्या होता है? आलोचना करना। आलोचना को हम बोलते हैं क्रिटिसिज्म। तो आलोचना क्या है? किसी चीज का नाम है, तो इसलिए ट्रेंचेंट क्या होगा? एडजेक्टिव होगा। जो नाउन को मॉडिफाई करता है वो एडजेक्टिव होता है। अटेम्प्ट्स क्या है? नाउन है, ये प्रयास होता है, इसका मतलब प्रयास। एक्साइट, किसी व्यक्ति या वस्तु को उत्तेजित करना, एक्साइट करना, ठीक है। डिसअफेक्शन और डिसलॉयल्टी, जिसको हम बोल सकते हैं वफादारी नहीं करना, मुकरना, बेवफाई करना, इसको हम बोलते हैं डिसलॉयल्टी, ठीक है। परहैप्स मतलब शायद, रीजन मतलब कारण, सेक्शन जो लॉ में जो सेक्शन होते हैं, इंडियन पीनल कोड, इसको हम आईपीसी भी बोलते हैं। इनेक्टेड मतलब बिल को लॉ में चेंज करना, उसको लॉ के फॉर्म में बना देना किसी चीज को, उसको हम बोलते हैं enacted. Under colonial rule, colonial rule मतलब जो अंग्रेजों का जो शासन था, that is called colonial rule. Remains मतलब वहीं पर वो रहता है। स्टैट्यूट, स्टैट्यूट का मतलब होता है law, law book, statute book मतलब लॉ बुक, ठीक है। तो यहां पर मैंने सारे वर्ड मीनिंग बहुत डिटेल में यहां पर सारे वर्ड मीनिंग मैंने आपको बताए हैं और इस सेंटेंस में यह भी बताया है कि ये सेंटेंस गलत क्यों है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। The Law Commission consultation paper on reform of family law is a progressive document <clears throat> that avoids the advocacy of a uniform level civil code merely for the sake of uniformity. पूरा सेंटेंस, इसमें कहीं पर कोई गलती नजर नहीं आ रही है। एक बार और देख लेते हैं। The law commission consultation, law commission का कंसल्टेशन है तो इसलिए अपोस्ट्रोफी एस यहां पर सही है। Paper on reform of family laws is a progressive document. Progressive क्या है यहां पर? एडजेक्टिव है। डॉक्यूमेंट यहां पर क्या है? नाउन है। नाउन की विशेषता कौन बताता है? एडजेक्टिव। तो डॉक्यूमेंट यहां पर क्या है? नाउन है। प्रोग्रेसिव क्या है? एडजेक्टिव है। ये डॉक्यूमेंट कैसा है? प्रोग्रेसिव डॉक्यूमेंट है ये, इसलिए प्रोग्रेसिव एडजेक्टिव हुआ यहां पर। प्रोग्रेसिव डॉक्यूमेंट चूंकि सिंगुलर है इसलिए अवॉइड्स कहना यहां पर सही है। यहां पर यदि आप अवॉइड बोलेंगे तो गलत हो जाएगा। Avoids what? Avoid advocacy. What का जो आंसर आता है वो नाउन होता है, तो एडवोकेसी क्या हुआ? नाउन हुआ। Advocacy of a, you, you मतलब आ की साउंड है, यू मतलब या की साउंड है और या होता है कॉन्सोनेंट, इसलिए ए यहां पर सही है। यूनिफॉर्म से पहले ए सही है। मेयरली का मतलब होता है ओनली, ठीक है। फॉर the sake of मतलब इसके लिए, फॉर the sake of मतलब इसके लिए, यूनिफॉर्मिटी। तो यहां पर कुछ वर्ड मीनिंग भी हम देख लेते हैं। मेयरली का मतलब होता है ओनली, यूनिफॉर्मिटी मतलब एक रूपता, consistency, for the sake of मतलब इसके लिए। तो यहां पर इस पूरे सेंटेंस में कहीं कोई गलती नहीं है और इसका आंसर होगा no error. The law commission consultation paper on reform of family law is a progressive document that avoids the advocacy of a uniform civil code merely for the sake of uniformity. तो यहां पर <clears throat> आपका आंसर होगा नो एरर।
क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। Several bankers and even the government have expressed reservations about the RBI directive with regard to a power sector. With regard to a power sector नहीं होगा क्योंकि power sector is a particular sector. So with regard to the power sector, यहां पर ये वाला पार्ट गलत है, ठीक है। और जैसे ही ये गलती आपको मिलती है आपको आगे बढ़ना है, वहां पर रुकना नहीं है, ना ही पूरे सेंटेंस को पढ़ने की जरूरत है। पूरे सेंटेंस को तभी पढ़ना है जब सेंटेंस आपके समझ में नहीं आ रहा या आपको आपके आंसर पर डाउट है। यदि आप श्योर हैं कि आपका यही आंसर होगा तो फिर आपको आगे सेंटेंस को पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो टाइम मैनेजमेंट होता है बैंकिंग एग्जाम में और दूसरे सभी एग्जाम्स में, that is very very crucial. You have to take care of the time. तो टाइम मैनेजमेंट को आपको अप्लाई बहुत ही स्ट्रिक्टली और बहुत ही अच्छे तरीके से वहां पर टाइम मैनेजमेंट को आपको अप्लाई करना है सभी बैंकिंग एग्जाम्स में। वोस का मतलब होता है चिंता या परेशानी, फिक्स का मतलब होता है समाधान, उसको सॉल्व करना। फिक्स का मतलब है किसी चीज को सॉल्व करना। वोस का मतलब होता है परेशानी, दुख या चिंता। फाइनेंशियल मतलब पैसे से संबंधित। डिस्कॉम का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूशन जो कंपनीज होती हैं, ठीक है। एक तो बिजली को जनरेट करने वाली कंपनी होती है, एक उस बिजली को, इलेक्ट्रिसिटी को डिस्ट्रीब्यूट करने वाली कंपनी होती है, उसको हम बोलते हैं डिस्कॉम्स, यानी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, ठीक है। क्रेडिबल का क्या मतलब है? जिस पर विश्वास किया जा सके, that is credible. तो यहां पर मैंने सारे वर्ड मीनिंग आपको बताए हैं। Several bankers and even the government have expressed, express मतलब उन्होंने ऐसा बताया है, उन्होंने ऐसा कहा है। रिजर्वेशंस का मतलब उन्होंने अपनी चिंता जाहिर की है। रिजर्वेशन का मतलब वो रिजर्वेशन नहीं है ये आरक्षण वाला। They have expressed reservations मतलब उन्होंने अपना डाउट वहां पर बताया, उन्होंने अपनी चिंता वहां पर जाहिर की है, ठीक है। About the RBI directive, RBI का जो डायरेक्टिव है उसके बारे में उन्होंने अपनी चिंता जाहिर की है। तो ये इस क्वेश्चन का मतलब है। तो इसमें आपका आंसर क्या होगा? सेकंड इसमें आंसर होगा वो उसका मतलब होता है चिंता, डिस्कॉम मतलब डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, क्रेडिबल मतलब विश्वास के लायक, फ्यूल, फ्यूल मतलब जो ईंधन होता है उसको हम बोलते हैं फ्यूल। रेजोल्यूशन मतलब किसी चीज को रिजॉल्व करना, किसी चीज को सॉर्ट आउट करना। <clears throat> चलिए आगे का क्वेश्चन हम देखते हैं। The US plans to reintroduce sanctions against Iran, मतलब ईरान के अगेंस्ट यूएस जो है वो सैंक्शन को फिर से इंट्रोड्यूस करना चाहता है, मतलब उनको फिर से वो सैंक्शन देना चाहता है कि वो तेल और ऑयल की इनकी सप्लाई कर सकते हैं। Which pumps about 4% of the world's oil. Iran जो है वो पूरे वर्ल्ड का 4% ऑयल पंप करता है। After abandoning a deal डील को छोड़ने के बाद, आफ्टर क्या है, एक प्रपोजिशन है, प्रपोजिशन के बाद हम हमेशा आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, तो ये यहां पर सही है, इसको भी आप हमेशा ध्यान में रखिए। After abandoning a deal, deal चूंकि काउंटेबल है इसलिए ए यहां पर लगाया है। After abandoning a deal reached in late 2015, इसका मतलब है कि उस डील को छोड़ने के बाद जो डील 2015 में हुई थी, रीच्ड मतलब जो 2015 में हुई थी, that limited Tehran's nuclear emissions, और उस डील के अंतर्गत उस डील ने क्या किया था, तेहरान के जो न्यूक्लियर एम्बिशंस हैं उनको लिमिट कर दिया था उसने, ठीक है। Tehran's nuclear ambitions in exchange for the removal of US and European sanctions. तो यूएस ने बोला था कि हमारे जो हमको सैंक्शन किया जाए, हमारे ऊपर जो रिमूवल लगे हुए उनको हटाया जाए, और इसके बदले में यूएस ने उनको सैंक्शन किया था। तो यहां पर उस तरह की बिजनेस से रिलेटेड एक सेंटेंस है। तो इसमें क्या गलती है, इसको फिर से पढ़ते हैं, इसमें एक बार फिर से देख लेते हैं। The US plans to reintroduce sanction against Iran which pumps about 4% of the world's oil after abandoning a deal reached in late 2015 that limited Tehran's nuclear ambitions in exchange for the removal of US and European sanctions. सही है ये सेंटेंस, इसमें यूएस और यूरोपियन, यहां पर हम यूएस को एक कंट्री की तरह मान रहे हैं, इसलिए इसमें पहले दा आया है, लेकिन यहां पर दा नहीं आएगा इसमें, यूएस एंड यूरोपियन सैंक्शंस, क्योंकि सैंक्शंस से रिलेटेड है ये, यूएस सैंक्शन और यूरोपियन सैंक्शन, तो इसलिए यहां पर दा लगाने का कोई पर्पस नहीं है। ये सेंटेंस सही है और इसमें आंसर होगा आपका नो एरर। चलिए एक सेंटेंस और देखते हैं। हाँ, अबेंडनिंग का मतलब छोड़ना, रिमूवल मतलब हटाना, सैंक्शन मतलब सैंक्शन करना किसी चीज को, तो सारे वर्ड मीनिंग हम देख चुके हैं। री इंट्रोड्यूस मतलब दोबारा से इंट्रोड्यूस करना, एम्बिशन मतलब हमारी जो महत्वाकांक्षा होती है उसको हम बोलते हैं एम्बिशन, इन एक्सचेंज फॉर मतलब इसके बदले में, रिमूवल मतलब हटाना, ठीक है, लिमिटेड मतलब सीमित कर देना, तो सारे वर्ड हम इसमें देख चुके हैं। चलिए अब इस सेंटेंस को देख लेते हैं। India's best ever Asian Games medal haul, medal haul मतलब मेडल्स को पुल करना, उनको लेना, उनको ऑब्टेन करना, तो उस सेंस में यहां पर हॉल वर्ड का यूज हुआ है। India's best ever Asian Games medal haul at Jakarta has brought much cheer, मतलब इंडिया का जो बेस्ट एवर, जो हमेशा से, बेस्ट एवर का मतलब क्या है यहां पर, बेस्ट एवर का मतलब है कि जो जितने भी एशियन गेम्स हुए उसमें सबसे अच्छा, बेस्ट एवर, ठीक है। India's best ever Asian Games medal haul, Asian game medal haul, जहां पर उसने सबसे ज्यादा मेडल अचीव किए हैं, सबसे ज्यादा मतलब काफी काफी बड़ी संख्या में, चाइना से ज्यादा नहीं लेकिन सबसे ज्यादा। Haul at Jakarta has brought much cheer.
इस चीज की वजह से इंडिया लाया है, क्या लाया है? एक खुशी लाया है। चीयर का मतलब होता है खुशी, मच मतलब ये एक एडजेक्टिव है, much cheer. The Indian contingent मतलब इंडिया का जो ग्रुप था, Indian contingent ranked in 69 medals including 15 gold, it may have lag. हाँ, यहां पर गलती आ गई इसमें सामने। हैव के बाद हम क्या लगाते हैं? थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो देखिए हैव के बाद कोई वर्ड अगर लगा है तो वो वर्ब ही होगा, वो नाउन तो होगा नहीं। और हैव के बाद हम वर्ब में क्या लगाते हैं? थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो इसलिए ये लैग ना होते हुए ये होगा लैग्ड। क्या होगा? लैग्ड। तो दो चीजें मैंने बताई आपको कि हैव के बाद केवल वर्ब ही आएगी और वर्ब भी जो आएगी वो भी थर्ड फॉर्म में आएगी, तो इसलिए लैग ना होते हुए ये होगा आपका लैग्ड। तो इस तरीके से इसमें आपका गलती जो है वो कहां पर होगी? गलती होगी सेकंड पार्ट में, ठीक है। तो सेकंड इसका आपका सही आंसर आपका होगा। हॉल का मतलब ऑब्टेन करना, खींचना, उसको बोलते हैं हॉल। लैग का मतलब पिछड़ जाना, लैग बिहाइंड जैसे हम बोलते हैं। सिग्निफिकेंट का मतलब महत्वपूर्ण। हीरोइक का मतलब कि हीरो जैसी जो परफॉर्मेंस है उसको हम बोलते हैं हीरोइक। तो रिसेंट का मतलब अभी हाल ही में। सारे वर्ड मीनिंग मैंने बता दिए। ये सारे वर्ड मीनिंग मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि काफी स्टूडेंट मेरे से बोलते हैं कि सर हम पहचानेंगे कैसे कि कौन सा वर्ड नाउन है, कौन सा वर्ड एडजेक्टिव है, और हम उस वर्ड का यदि मीनिंग नहीं जानते हैं तो हम उस सेंटेंस को कैसे करेंगे। तो इसलिए स्टूडेंट की डिमांड पर मैं सारे पार्ट ऑफ स्पीच आपको बताऊंगा और सारे वर्ड मीनिंग भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो एक बार और देख लेते हैं। विमेन, मैन, मेडल, कंटिंजेंट मतलब ग्रुप होता है, बेस्ट एवर, बेस्ट एवर मतलब जो हमेशा जितने भी एशियन गेम हुए उसमें सबसे अच्छा, और इंक्लूडिंग मतलब इसको शामिल करते हुए, मे have lagged मतलब पिछड़ना, और चाइना यहां पर एक प्रॉपर नाउन है, बिहाइंड मतलब पीछे। चाइना को जो मॉडल मिले हैं वो 289 मॉडल मिले हैं, ठीक है। इंडिया को 69 मेडल मिले हैं। चीयर मतलब खुशी, रिसेंट मतलब अभी हाल ही में। तो मैंने सारे वर्ड मीनिंग यहां पर मैंने आपको बता दिए हैं। तो इसमें मैंने 10 हालांकि क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, लेकिन 10 क्वेश्चंस की मदद से काफी तरीके के अलग अलग पैटर्न के क्वेश्चंस भी आप सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि इनमें मैंने क्वेश्चंस को काफी डिटेल में वर्ड मीनिंग के साथ और पार्ट ऑफ स्पीच के साथ बताया है, ठीक है। इसके रिगार्डिंग कोई भी आपका फीडबैक है तो ईमेल आईडी पर मुझे लिखिए, और जो भी क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहे हैं, इंग्लिश में जो भी प्रॉब्लम है, प्लीज मुझे मेल करिए और डिटेल में उन सारे क्वेश्चंस को मुझे भेजिए, और मैं उसका डिटेल्ड आंसर पूरे फीडबैक के साथ आपको तुरंत आपके मेल आईडी पर भेजूंगा, ठीक है। तो इसी के साथ इस वीडियो क्लास को हम खत्म करते हैं और इसके बाद अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.